हेलो फ्रेंड, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण। दोस्तों आज फिर से मैं आपके लिए एक लेकर के आई बेहतरीन हेयर केयर डीआईवाई, जिससे आपके बालों से रिलेटेड हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलेगा। आपके बाल हो जाएंगे बेहद लंबे, काले, घने, मुलायम। तो दोस्तों उसके लिए कुछ नहीं करना, आज का ये नुस्खा पूरा देख लीजिए, देखिए और अपने ऊपर इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो दोस्तों आज के इस नुस्खा को बनाने के लिए सबसे पहली सामग्री आपको लेनी है अड़हुल के फूल और उसकी पत्तियाँ। मेरे पास अभी एक ही फूल अवेलेबल था। दोस्तों अड़हुल के फूल के अगर आपके पास फूल नहीं है और आपके पास सिर्फ और सिर्फ अड़हुल के पौधे हैं, उसमें बहुत सारी पत्तियां लगी हुई हैं, तो उसके भी बहुत बेनिफिट्स होते हैं। मेडिकल प्रॉपर्टीज़ बहुत ही ज़्यादा होती है। बहुत सारे कलर में, बहुत सारे रंगों में ये पाया जाता है और सभी रंग के फूल और पत्तियां जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। पत्तियां तो हमेशा हरी ही होगी, लेकिन फूल बहुत सारे कलर में होते हैं, लाल, पीला, नीला, गुलाबी, सब तरह का कलर होता है। दोस्तों आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। और मुझे जो है यहाँ पे मेरे पास है लाल वाला कलर का पौधा, तो मेरे पास फूल बहुत ही ज़्यादा नहीं था, एक ही फूल आया हुआ था फूल, तो मैंने यहाँ पे पत्तियाँ भी उसकी तोड़ ली हुई है और इसमें एक फूल भी डाल दिया। अगली सामग्री आपको लेनी है, ये है हमारा मेथी दाना। कहा जाता है दोस्तों गुणों का भंडार होता है। किसी भी चीज़ में डाल करके मेथी दाना का नुस्खा आप बना करके अपने बालों पे लगा सकते हैं। हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है, जड़ों को मजबूत करता है। बालों की जड़ें जब मजबूत होंगी दोस्तों तो ऑटोमेटिक आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होगी और जब आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी तो ऑटोमेटिक आपके बाल लंबे ही होंगे ना दोस्तों। तो हर कोई लंबा और घना और खूबसूरत बाल चाहता है, तो उसके लिए आपको बहुत सारे नुस्खे ट्राई करने की ज़रूरत नहीं है। मेथी दाना और कलौंजी वाला ऑयल का जो है ना मैंने videos मेरे चैनल पे डाला, वो भी आप ट्राई कीजिए, बहुत ही इफेक्टिव होता है। तब नुस्खा को कैसे बनाया जाए दोस्तों, किसी भी बर्तन में आपको एक गिलास पानी लेना है, उसमें ये पत्तियों और फूल को डाल देना है। वॉश करके कोशिश करिए डालने का, और उसमें आपको एक चम्मच डाल देना है मेथी दाना। अब दोस्तों इसको क्या करना है, आपको कम से कम आठ से दस मिनट तक अच्छे से उबालना है। ये जो हरी वाली पत्तियां और अगर ये फूल होता तो उसके कलर निकल के जब उस पानी में घुलेगा ना तो एकदम बेहतरीन कलरफुल पानी मिलेगा दोस्तों। और ये बहुत ही मैजिकली आपके बालों के लिए काम करेगा बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के दोस्तों, जिसको बोलते हैं नेचुरल। आप सीरम के जैसा इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए क्या मस्त कलर आया है ना, एकदम सब बढ़िया वाला कलर आया है दोस्तों। तो सेम ऐसा ही कलर आपको जो है आपके बालों के लिए चाहिए और खूबसूरती जो है आपके बालों को इतना ज़्यादा ये कर देगा कि आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा। तो सबसे पहले इसको अच्छे से ठंडा कर लेना है। ठंडा करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। ठंडा करने से क्या होगा, आपके बालों को किस तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। अगली सामग्री आपको लेना है aloe vera gel. Aloe vera gel दोस्तों हमारे बालों को नेचुरल कंडीशनर करता है, हमारे बालों को नेचुरल कंडीशनिंग देता है और बालों से खोई हुई चमक वापस लेके आता है। बेजान बेरुखे हो रहे बालों को भी अच्छा कर देता है, मुलायम कर देता है दोस्तों। तो इसलिए यहाँ पे आपको एक से डेढ़ चम्मच एलोवेरा जेल डाल देना है। बिल्कुल क्लियर एंड ट्रांसपेरेंट, बिल्कुल पौधा वाला एलोवेरा जेल होता है ना, वैसा ही जेल है।
आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं किसी भी डी में, किसी भी ब्यूटी टिप्स में, किसी भी हेयर केयर टिप्स में, बहुत ही अच्छा है। और अगर आप आपके पास पौधे हैं, एलोवेरा के पौधे हैं, तो उसको भी इस्तेमाल कीजिए दोस्तों, वो तो और भी ज़्यादा बढ़िया होता है। इसको क्या करना है आपको मैं बता दूँ, इसको यूज़ कैसे करना है। तो एक चम्मच आपने एलोवेरा जेल मिक्स कर दिया, उसको एज it is रखिए और ठंडा करने के बाद अपने बालों को जब भी आप शैम्पू करते हैं, शैम्पू करने के बाद कोशिश करें कि हमेशा इस तरीके का जो है डीआई वाला पानी से अपने नॉर्मल जो है नॉर्मल पानी की वजह इस वाले पानी से अपने बालों को वॉश करें दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक चीज़ और बताऊंगी कि शैम्पू जब भी यूज़ करते हैं कोशिश करें कम केमिकल वाले जो मार्केट में हर्बल शैम्पू, आयुर्वेदिक शैम्पू उस टाइप का मिलता है वो ले। मैंने बहुत सारे शैम्पू यूज़ करती रहती हूँ जो बहुत ही कम केमिकल वाले होते हैं और बालों से जिससे कोई नुकसान नहीं होता है, वो शैम्पू यूज़ करें। तो शैम्पू करने के बाद इसी पानी से आपको वो बालों को धो लेना है, रिंज कर लेना और एज it is ऐसे ही छोड़ दे, बिल्कुल भी बालों को फिर से पानी से ना धोए। और दोस्तों आपको अच्छे से बालों को सुखा लेना है। सुखाने के बाद अच्छे से कॉम कीजिए और आपके बाल हो जाएंगे बहुत ही ज़्यादा मुलायम, खूबसूरत, काले घने दोस्तों, बिल्कुल मेरे बालों की तरह। मुझे मेरे बाल बहुत पसंद है, आप देख सकते हैं पहले और अब के बाल में बहुत ही ज़्यादा अंतर। तो मुझे मेरे बाल पसंद है। आप भी अपने बालों को खूबसूरत काला घना बनाना चाहते हैं तो नुस्खा बहुत सारा शेयर करती रहती हूँ, सभी के सभी अच्छे होते हैं दोस्तों, सभी के सभी फ़ायदेमंद होते हैं। ट्राई कीजिए और भी ऐसे videos देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Shorts videos के लिए फेसबुक रील्स को फॉलो करें।